गुड मॉर्निंग ऑफिसर्स, कैसे हैं आप सभी? RiseUP Academy और IQRA IAS की तरफ से आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। मैं उम्मीद करता हूं आपने न्यू ईयर अच्छे से सेलिब्रेट किया होगा और अब वापस पढ़ाई में लग गए होंगे। बच्चों 2024 एक बहुत ही अच्छा मौका है अपनी किस्मत बदलने का, अपनी डेस्टिनी चेंज करने का। ये मैं बोलूंगा इतिहास की सबसे बड़ी वैकेंसी आई है जहां पे आप अपना सिलेक्शन पाकर अपनी किस्मत बदल सकते हैं। बच्चों हमारे चैनल पे बराबर वीडियोस अपलोड की जा रही हैं। Arpit Sir रीजनिंग ले रहे हैं और ईश सर मैथ्स ले रहे हैं, ज्योति मैम हिंदी ले रही हैं, मनुज सर ने इंग्लिश की भी वीडियोस अपलोड कर दी हैं। और मैं उम्मीद करता हूं आपने मेरा पुराना करंट का सेशन लिया होगा। बच्चों हम मैं दूसरा करंट का सेशन जल्दी ही लेके आऊंगा और आज हम शुरू करने वाले हैं राज व्यवस्था एवं भारतीय संविधान। अब आप सोच रहे होंगे सर राज व्यवस्था पहले आप क्यों शुरू कर रहे हैं? तो बच्चों अगर आप प्रीवियस ईयर ट्रेंड को देखेंगे और आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को बराबर कर रहे होंगे तो आपको पता चलेगा कि सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो इस समय पूछे जा रहे हैं वो पॉलिटी से पूछे जा रहे हैं। और एसआई में अगर 40 क्वेश्चंस आते हैं तो उसमें 20 प्लस या मैं कह सकता हूं 25 टू 27 क्वेश्चंस तक पॉलिटी से आ जाते हैं। तो बच्चों आज हम पहला फुल मॉक टेस्ट करेंगे पॉलिटी का, देन फिर इसके बाद एक और मॉक टेस्ट करेंगे, यानी कि दो फुल मॉक टेस्ट करेंगे, देन हम इसके बाद सेक्शनल करेंगे। सेक्शनल मतलब टॉपिक वाइज, और जिस टॉपिक का मैं जिस दिन मॉक टेस्ट लूंगा उसके हैंड रिटन नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। वो हैंड रिटन नोट्स पाने के लिए आप हमारे Telegram Group RiseUP Academy में जुड़ जाइए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो बिना देरी के आज हमारा फुल मॉक टेस्ट है, शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, किस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश संसद ने चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर, चाय और चीन के व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया था? बच्चों सबसे पहले आप आंसर दीजिए, मैं पूरा इलेबोरेटली डिस्कस करूंगा हर एक अधिनियम पर। आप सबसे पहले ना डायरेक्ट आंसर कीजिएगा, सीधा इसका आंसर क्या है। पहला ऑप्शन 1813 का चार्टर अधिनियम, 1833 का चार्टर अधिनियम, 1853 का चार्टर अधिनियम, 1873 का चार्टर अधिनियम। देखते हैं हम अपना पहला ऑप्शन क्या था, 1813 का चार्टर अधिनियम, 1813 का चार्टर अधिनियम। इसके हम प्रावधान देखते हैं। पहला प्रावधान क्या था? प्रतिवर्ष शिक्षा पर एक लाख रुपए खर्च, प्रतिवर्ष शिक्षा पर एक लाख खर्च। अभी तक आपने इस चीज को रटा होगा, पर अगर हम इसका बैकग्राउंड देख लें तो हमें ये चीजें आसानी से समझ आ सकती है। अगर हम किसी भी चीज का बैकग्राउंड जान लें, चाहे वो कोई व्यक्ति हो चाहे या कोई फैक्ट हो, तो उस चीज को हमें रटने की जरूरत नहीं पड़ती, उस चीज को हम आसानी से समझ लेते हैं। जैसे कि आज हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, अगर हम उनका बैकग्राउंड देखें तो हम उन्हें आसानी से समझ सकते हैं किस किस तरह से उन्होंने संघर्ष किया, तब आज वो देश के प्रधानमंत्री है। उसी तरह इस फैक्ट के हम बैकग्राउंड को देखते हैं। बच्चों मैं आपको बता दूं, हर एक जो जितने भी एक्ट आए हैं उनका एक बैकग्राउंड रहा है, पर सबका बैकग्राउंड इस प्रैक्टिस सेट में नहीं डिस्कस किया जा सकता। हम आपके अपने जब लेक्चर्स लेंगे तो सबका बैकग्राउंड प्रॉपरली बताएंगे, पर चूंकि ये प्रैक्टिस सेट है, मैं 1813 का जो एक्ट आया था, अधिनियम आया था, इसके जो प्रावधान थे मैं इसका बैकग्राउंड बता दे रहा हूं कि ये क्यों आए। अब इसमें आया प्रतिवर्ष शिक्षा पर एक लाख रुपए खर्च। अब भाई अंग्रेज क्यों खर्च करेंगे, अंग्रेज पागल थोड़ी ना है, वो तो अपने फायदे के लिए यहाँ पे काम कर रहे थे। तो अब आप सोच रहे होंगे क्यों। बच्चों जब आप अपना ऑब्जर्वेशन लेवल बढ़ाओगे तब आपको चीजों को जानने की इच्छा होगी और चीजों को आप आसानी से समझ सकते हो। ऑब्जर्वेशन लेवल आपको अपना बढ़ाना है। ऑब्जर्वेशन लेवल मतलब हर एक चीज का बैकग्राउंड जानने की अगर आप कोशिश करने लगे हर एक फैक्ट का, तो मैक्सिमम फैक्ट्स का आपको बैकग्राउंड मिलेगा, और जब बैकग्राउंड मिलेगा तो वो चीज आपको by hand sorry by mind में एकदम रट जाएगी। अब देखते हैं प्रतिवर्ष शिक्षा पर एक लाख खर्च, भाई अंग्रेज क्यों खर्च करेगा, जरूर इसमें उसका कुछ ना कुछ फायदा रहा होगा। फायदा बिल्कुल था। बच्चों क्या हुआ था, इस टाइम तक अंग्रेजों को लंदन से क्लर्क्स बुलाने पड़ते थे, और जो क्लर्क लंदन से आएगा उसका आने जाने का खर्चा प्लस वो बहुत हाई सैलरी लेता था। तो इन्होंने दिमाग लगाया कि अगर हम इंडियंस को क्लर्क बना दें थोड़ी सी शिक्षा देकर, तो ये तो भाई बहुत कम पैसे लेंगे। और भाई जाहिर सी बात है, इंडिया इंडियन जो है इंडिया में ही रह रहा है, प्लस अंग्रेजों से डरता भी था तो कम पैसा लेगा। तो इन्होंने एक लाख रुपए हर वर्ष खर्च करा और एक बहुत ही बेसिक लेवल की इंडियंस को इंग्लिश की शिक्षा दी ताकि वो इनके लिए क्लर्क के रूप में काम कर सकें। तो ये बैकग्राउंड है। अब मुझे लग रहा है आप समझ गए होंगे कि ये प्रावधान क्यों लाया गया। अब दूसरा प्रावधान देखते हैं, कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया।
आपने ये भी रटा होगा, चलिए इसके भी पीछे का बैकग्राउंड जानते हैं। तो बच्चों बात है 1750 की, 1750s की बात है। इस समय से ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन शुरू हो गया था। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन मतलब औद्योगिक क्रांति, औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हो गई थी। तो बच्चों जब औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई तो जो कपड़े हाथ से बुने जाते थे वो ब्रिटेन में और अदर पूरे वर्ल्ड में यानी यूरोप में वो मशीन से बनने लगे। अब जब मशीन से बनने लग गए तो बच्चों प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हो गया। तो प्रोडक्शन जब बहुत ज्यादा हो गया तो बेचने के लिए मार्केट कम करने लग, मार्केट कम पड़, कम पड़ने लगी। तो उसके कारण सभी जो अदर ट्रेडर्स थे, जो अदर कंपनी थी, उन्होंने क्राउन के यानी ब्रिटिश क्राउन के ऊपर दबाव बनाया कि भैया इंडिया एक बहुत बड़ा मार्केट है, हमें भी इंडिया में बेचने का मौका दिया जाए। तो इसी कारण कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया और अन्य कंपनियों को भी भारत में ट्रेड करने की परमिशन दी गई। समझे ना आप? अच्छा लगा बैकग्राउंड। हर एक चीज को कोशिश कीजिए बैकग्राउंड से समझिए और अपना ऑब्जर्वेशन लेवल बढ़ाइए। आप ओझा सर को भी देखे होंगे, ओझा सर भी एक बात कहते हैं, बच्चों अपना ऑब्जर्वेशन लेवल बढ़ाओ। जिसका ऑब्जर्वेशन लेवल बढ़ गया वो हर एक चीज को बहुत आसानी से समझ सकता है। अब कबीरदास को देखिए, कबीरदास बहुत ज्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, जुलाहा थे, बट उनका ऑब्जर्वेशन लेवल, उन्होंने खजूर के पेड़ को देखा, लिख दिया, बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर। अब भाई ये हमारे और आपके जैसा इतना पढ़ा लिखा आदमी तो नहीं लिख पाया। बच्चों ऑब्जर्वेशन लेवल और बैकग्राउंड में जाने की कोशिश कीजिए। चलते हैं अपना दूसरा ऑप्शन देखते हैं, 1833 का चार्टर अधिनियम। 1833 का चार्टर अधिनियम, इसमें क्या-क्या प्रावधान आए? इसमें सबसे पहले बंगाल के गवर्नर जनरल को, को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया, भारत का गवर्नर जनरल बना दिया। तो पहला भारत का गवर्नर जनरल कौन बना था? विलियम बेंटिक।
यहां से बच्चों एक बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आता है जिसमें मैक्सिमम बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर मैं यहां से आपको पूछूं बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, तो भी आंसर विलियम बेंटिक आएगा। मैं पूछूं भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था, तो भी आंसर विलियम बेंटिक आएगा। इस तरह से दो क्वेश्चंस बनते हैं। एक और तरह से बनता है, बंगाल का वह अंतिम गवर्नर जनरल जो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बना। तो तीन क्वेश्चंस बनते हैं, तीनों का आंसर जो है विलियम बेंटिक ही जाता है। आप लोग ध्यान दीजिएगा। अब दूसरा प्रावधान क्या था, इस समय तक लगभग ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने पूरे भारत को अपने कब्जे में ले लिया था, तो कंपनी के व्यापारिक कार्य को समाप्त कर दिया गया, यानी अब कंपनी सिर्फ राजनीतिक काम करेगी। कंपनी के के व्यापारिक कार्य समाप्त कर दिए गए, अब वो केवल राजनीतिक कार्य करेगी। गवर्नर जनरल की परिषद में एक चौथा सदस्य जोड़ा गया। गवर्नर जनरल की परिषद में एक चौथा सदस्य जोड़ा गया, और ये चौथा सदस्य किस प्रकार का था? ये कानूनी सदस्य था। तो प्रथम कानूनी सदस्य कौन बना? मैकाले। ध्यान रखिएगा, ऐसे भी क्वेश्चंस आते हैं। गवर्नर जनरल की परिषद में जुड़ने वाला प्रथम कानूनी सदस्य या लॉ मेंबर कौन था? तो लॉर्ड मैकाले। अब तीसरा ऑप्शन क्या था हमारा? अठारह का चार्टर अधिनियम। इसके क्या मुख्य प्रावधान थे? कार्यपालिका शक्ति को, कार्यपालिका शक्तियों को विधायी शक्तियों से अलग किया गया, यानी कि सेपरेशन ऑफ पावर्स लाया गया। कार्यपालिका शक्तियों को विधायी शक्तियों से विधायी शक्तियों से अलग किया गया। केंद्र में केंद्रीय विधान परिषद की स्थापना की गई नियम कानून बनाने के लिए। केंद्रीय विधान परिषद की स्थापना की गई। और इसका तीसरा जो प्रावधान है, सिविल सेवकों की भर्ती हेतु खुला परी, खुली परीक्षा का आयोजन, यानी जो आज यूपीएससी और यूपीपीसीएस का एग्जाम होता है उसकी सबसे पहली नींव अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट के तहत पड़ी थी। बच्चों जब हम यूपीएससी के पूरा इतिहास के बारे में बताएंगे तो और सिविल सेवाओं के बारे में बताएंगे। ली कमीशन क्या था जिसके तहत पब्लिक सर्विस कमीशन या लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई। यहां पे देखते हैं सिविल सेवकों की भर्ती हेतु हेतु खुली परीक्षा। अब हम अपने बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। किस अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश संसद ने चाय और चीन के साथ व्यापार को छोड़कर ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत के साथ व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया था? बच्चों अभी मैंने आपको बताया था 1813 के चार्टर एक्ट के तहत कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। तो इसका हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? 1813 का चार्टर अधिनियम। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया? अब आप क्या करते हैं, आपने सीधा क्वेश्चन पढ़ा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत हमें नहीं पता, तो आप छोड़ के आगे बढ़ जाते हैं। ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा। क्वेश्चंस को मैं सिर्फ यहां सॉल्व नहीं कर रहा हूं, आपको अप्रोच भी बताऊंगा कि कैसे क्वेश्चंस को टैकल करते हैं। सबसे पहले चलिए हम सारे ये जो एक्ट्स लिखे हैं, 1909 का एक्ट, 1919 का एक्ट, 1935 का एक्ट और 1947 का एक्ट, इसके पहले हम प्रावधान जानते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे क्वेश्चन को समझ के आंसर करते हैं। पहला है 1909 अधिनियम, इसको हम और क्या कहते हैं? मॉर्ले मिंटो सुधार। मॉर्ले मिंटो सुधार। अब इसके हम प्रावधान देखते हैं। इसमें सबसे पहला प्रावधान था भारतीयों को विधि निर्माण तथा प्रशासन में हिस्सा मिला। भारतीयों को विधि निर्माण तथा प्रशासन में में हिस्सा मिला। देखते हैं अब हम दूसरा प्रावधान इसका क्या था। मुस्लिमों को सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व दिया गया। मुस्लिमों को सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व दिया गया। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व अर्थात सेपरेट इलेक्टोरेट जिसको इंग्लिश में कहते हैं। बच्चों जब हम हिस्ट्री पढ़ेंगे तो मैं आपको इसका पूरी स्टोरी बताऊंगा कि किस कारण से ये सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व दिया गया था। देखते हैं अपना second question, sorry second act क्या था, 1919 का अधिनियम, जिसको हम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहते हैं। 1919 का अधिनियम, भारत सरकार अधिनियम 1919 का अधिनियम क्या था? मॉन्टेग्यू मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। आइए अब हम इसके देखते हैं प्रावधान क्या क्या हैं। तो सबसे पहला प्रावधान है केंद्र में द्विसदनी व्यवस्था लाई गई। केंद्र में द्विसदनी व्यवस्था।
देखते हैं हमारा दूसरा संविधान, सॉरी दूसरा प्रावधान क्या है। पहली बार प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली का सूत्रपात हुआ। पहली बार प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली, प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली, और इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट शब्द का प्रयोग हुआ था, उत्तरदायी शासन शब्द का प्रयोग हुआ था इस एक्ट में। ये बहुत ध्यान रखिएगा, ये दो क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली का सूत्रपात और उत्तरदायी शासन शब्द का प्रयोग हुआ था इसमें। उत्तरदायी शासन शब्द का प्रयोग। देखते हैं अपना तीसरा अधिनियम, 1935 का भारत सरकार अधिनियम। 1935 का अधिनियम, तो इसके क्या प्रावधान थे? तो इसमें संघात्मक शासन की शुरुआत की गई, संघात्मक शासन व्यवस्था लाया गया, केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली लाई गई, केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली, केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली लाई गई और प्रांतों को स्वायत्तता दी गई, यानी कि प्रोविंशियल ऑटोनॉमी, प्रांतों को स्वायत्तता, प्रांतों को स्वायत्तता दी गई। संघीय न्यायालय की स्थापना की गई, आरबीआई की स्थापना की गई, और 1947 एक्ट के तहत आप सभी को पता है क्या हुआ था, इंडिया को दो पार्ट में विभाजित कर दिया गया, पाकिस्तान और इंडिया, दोनों दो अलग अलग स्टेट और आजाद। अब हम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन में पूछा गया था संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत, यानी कि संविधान वर्ड दिया गया है। अप्रोच आप देखिएगा, संविधान। अगर हम 1935 का अपना अधिनियम देखें बच्चों, इसमें आप देख पा रहे होंगे कि जो आज हमारा संविधान है उससे बहुत सारी चीजें इस 1935 के अधिनियम से ली गई हैं। संघात्मक शासन, केंद्र में द्वैत शासन और संघीय न्यायालय, प्रांतों में स्वायत्तता। ये अभी हो सकता है आपको इन वर्ड्स की मीनिंग ना मालूम हो, जब मैं लेक्चर्स लूंगा तब मैं आपको इन वर्ड्स की एक एक प्रॉपर मीनिंग भी बताऊंगा। संघात्मक शासन क्या होता है, केंद्र में द्वैत शासन क्या होता है। तो बच्चों आपको दिख रहा होगा इतने सारे प्रावधान किए गए जो भारतीयों के पक्ष में थे, पर बट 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 सबसे ज्यादा पावरफुल इनमें से भी एक व्यक्ति अकेला था। कौन? सबसे ज्यादा पावरफुल जो व्यक्ति था गवर्नर जनरल, या इसको हम वॉइसरॉय बोल सकते हैं। बच्चों मैं एक क्वेश्चन आप सभी को देता हूं, आप मुझे कमेंट्स में आंसर कीजिएगा। आप मुझे बताइएगा गवर्नर जनरल और वॉइसरॉय में क्या अंतर है, ठीक है, आप मेरे को कमेंट से बताइएगा। तो इन सभी ये जो प्रावधान थे, इन सबसे पावरफुल एक व्यक्ति था गवर्नर जनरल, या जिसे हम वाइसरॉय बोल सकते हैं इंडिया का। ये जब चाहेगा इन सब प्रावधानों की कोई भी बात को हटा सकता था, तो इस बंदे पे कोई अंकुश नहीं था। ये सारे प्रावधान संवैधानिक, बट इन सब पे अंकुश लगाने के लिए ये, यानी ये निरंकुश है। इसी वजह से वापस हम अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया था, तो सही आंसर हमारा हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत। आप समझ गए होंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से संविधान सभा के बारे में गलत कथन कौन सा है? ये वर्ड मैक्सिमम लोग मिस कर जाते हैं, गलत। ये जब भी आपको दिखे नहीं गलत, इसको गोला कर लिया करिए। इसने बड़ी संख्या में समितियों की मदद से काम किया, उनमें से प्रारूप समिति बहुत महत्वपूर्ण थी। ये सच है बच्चों, आपको भी पता है बहुत सारी समितियां बनी थी, जैसे प्रारूप शक्ति, प्रारूप समिति, संघ संघ समिति, प्रांतों के लिए अलग अलग समिति। और प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रारूप समिति के अध्यक्ष B R Ambedkar ji, the great B R Ambedkar.
B R Ambedkar. Next option, अल्पसंख्यक समुदाय जैसे ईसाई, एंग्लो इंडियंस और पारसियों को सभी में पर्याप्त प्रतिनिधित्व था। बच्चों जब मैं लेक्चर्स लूंगा तो आगे जो एक्ट्स आए थे उसमें मैं आपको बताऊंगा कि 1909 में सबसे पहले मुस्लिमों को दिया गया, फिर आगे आने वाले एक्ट्स थे उसमें धीरे धीरे ईसाई, एंग्लो इंडियंस और पारसियों को भी प्रतिनिधित्व दे दिया गया था। तो ये ऑप्शन भी हमारा बिल्कुल सही हो गया। क्या है क्वेश्चन नेक्स्ट ऑप्शन, इसका निर्वाचन सार्वभौम वयस्क मताधिकार के आधार पर किया गया था। बच्चों ये आंसर गलत हो गया और हमें गलत पूछा गया है, तो इसका सही ऑप्शन है सी। इसका जो निर्वाचन था वयस्क मताधिकार पे ना होकर तीन आधार पे दिया गया था। कौन कौन? नेक्स्ट इसमें ये देखिए, इसमें खुद ही दे रखा है, कर, संपत्ति और शैक्षणिक योग्यता के आधार पर मताधिकार सीमित था। यानी कि जो लोग टैक्स देते थे, जिनके पास संपत्ति थी और जिनके पास शैक्षणिक योग्यता थी, उन्हीं लोगों को मताधिकार दिया गया था। ठीक है, फाइन, समझ में आया। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए किया गया क्योंकि, ऑप्शन देखते हैं, कांग्रेस ने इसी तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था। इस तिथि को 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन को प्रारंभ किया गया था। नहीं, ये तो गलत है। आपको पता है भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 से प्रारंभ हुआ था। ये एक शुभ दिन था, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो चलिए मैं इसके बारे में आपको कुछ एक्सप्लेन करता हूं। बच्चों 1929 में एक कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ था। कहां का? कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन, कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ था। इसमें क्या इंपॉर्टेंट निर्णय लिया गया था? इसमें पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई थी, पूर्ण स्वराज्य की घोषणा की गई थी। और इसी इसी घोषणा के तहत 26 जनवरी 1930 को जवाहरलाल नेहरू जी ने जवाहरलाल नेहरू जी ने लाहौर में रावी नदी के तट पे लाहौर में रावी नदी के तट पे भारतीय झंडा फहराया था और उसी दिन से यह डिसाइड हुआ था हर साल 26 जनवरी 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाया गया मनाया जाएगा। पर हमारा देश जो है 15 अगस्त को आजाद हुआ, तो इस तिथि को यादगार बनाने के लिए 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू कर दिया गया। इसका क्या कारण था? कांग्रेस ने इसी तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था। मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था पश्चिमी बंगाल से, बंबई प्रेसिडेंसी से, तत्कालीन मध्य भारत से या पंजाब से। तो बच्चों हम बात करें बी आर अंबेडकर जी की, बी आर अंबेडकर जी की, तो इनका संविधान सभा में जो निर्वाचन हुआ था वो सबसे पहले जो है पूर्वी बंगाल से हुआ हुआ था। पूर्वी बंगाल यानी ईस्ट बंगाल, पूर्वी बंगाल से हुआ था। बट जब स्वतंत्रता हुई तो बंगाल जो है दो भाग में विभाजित हो गया। वेस्ट बंगाल इंडिया में आया, ईस्ट बंगाल पाकिस्तान में चला गया, जिसके कारण फिर एक उपचुनाव हुआ जिसमें ये बंबई प्रेसिडेंसी से चयनित हुए। तो सही आंसर हमारा हो जाएगा बंबई प्रेसिडेंसी। आई होप समझ में आया होगा आप सभी को। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्याएं थीं? पंद्रह, तेरह, बारह, दस। महिला पूछ रहा है। अगर बच्चों हम पहले कुल सदस्य की बात कर लें तो कुल सदस्य जो निर्धारित किए गए थे वो 389 थे, जिसमें से 296 ब्रिटिश भारत से आने थे, 296 ब्रिटिश भारत से और 93 देशी रियासतों से। और इन दो सौ छियानवे ब्रिटिश भारत को दो और पार्ट में डिवाइड किया गया था, जिसमें से दो सौ बानवे गवर्नर्स के राज्यों से, गवर्नरों के प्रांतों से, और चार मुख्य आयुक्त के प्रांतों से।
और चार मुख्य आयुक्त के प्रांतों से आने थे। और इन कुल तीन सौ नवासी सदस्यों में से जो महिलाएं थी वो पंद्रह थी। कितनी थी बच्चों? पंद्रह। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा पंद्रह। इस चार्ट को बना लीजिएगा अगर आपने नहीं बनाया होगा। बच्चों समझने का सबसे आसान तरीका चार्ट फॉर्म में और एक प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड वे में। तो हम जो आपको प्रॉपर नोट्स देंगे वो एक सब कुछ चार्ट फॉर्म में होगा, जिससे आपको अंडरस्टैंडिंग में आसानी रहे। क्योंकि क्या होता है, अगर आप पूरा लिखे रहेंगे तो क्या होगा, जब आपका एग्जाम होगा, जब आपको रिवीजन करना होगा तो आपको इतने मोटे नोट्स देख के बुखार चढ़ जाएगा। तो ऐसा ना हो तो हम सब कुछ को एक बहुत कंसाइज वे में लिखना चाहिए, केवल उसका क्रक्स, जिससे हम लास्ट के डे भी उसको पूरा रिवीजन कर सकें। समझ में आ गए ये सारी चीजें आपको? बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा गृहीत की गई है। तो जो क्या पूछा है, समवर्ती सूची यानी कि कॉन्करेंट लिस्ट। Concurrent list. अगर बच्चों हम बात करें, हमारे संविधान में तीन प्रकार के लिस्ट हैं। कौन कौन सी? एक राज्य की, एक संघ की और एक समवर्ती, यानी कि स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। स्टेट वाले पे स्टेट कानून बनाती है, संघ वाले पे यानी यूनियन वाले पे यूनियन कानून बनाती है। समवर्ती सूची यानी कि जो हमारी कॉन्करेंट लिस्ट है इस पे स्टेट और यूनियन यानी संघ और राज्य दोनों मिलकर कानून बनाते हैं। और ये कहां वर्णित है? शेड्यूल सेवन में, यानी कि अनुसूची सात में, हमारी सातवीं अनुसूची में है ये। कौन सी अनुसूची में? सातवीं। अब देखते हैं ये पूछा गया है इसकी अवधारणा कहां से ली गई है। तो पहला ऑप्शन है ग्रेट ब्रिटेन के संविधान से, दूसरा यूएसए के संविधान से, कनाडा के संविधान से, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। तो चलिए अब हम देखते हैं पहले ग्रेट ब्रिटेन से क्या क्या लिया गया है। तो पहला ऑप्शन है हमारा ग्रेट ब्रिटेन से। ग्रेट ब्रिटेन से संसदात्मक शासन प्रणाली, संसदात्मक शासन पद्धति, संसदात्मक शासन पद्धति, एकल नागरिकता, एकल नागरिकता, विधि का शासन। और द्विसदनी प्रणाली, द्विसदनी प्रणाली। तो बच्चों ये सारी चीजें ब्रिटेन से ली गई हैं। अब हम देखते हैं यूएसए के संविधान से, यानी अमेरिकी संविधान से क्या-क्या लिया गया है। तो बच्चों हम बात करते हैं मूल अधिकार की, न्यायिक पुनर्विलोकन की, या इसी को इंग्लिश में हम कहते हैं जुडिशियल रिव्यू, न्यायिक पुनर्विलोकन की, राष्ट्रपति का पद और उस पर महाभियोग, राष्ट्रपति का पद और महाभियोग की प्रक्रिया, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता और उद्देशिका का विचार, उद्देशिका का विचार आदि चीजें। अब हम अगला ऑप्शन अपना देखते हैं, कनाडा से क्या-क्या लिया गया है। तो बच्चों कनाडा से संघीय व्यवस्था यानी फेडरलिज्म, केंद्र द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति, केंद्र द्वारा राज्यपालों की नियुक्ति, अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास, अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास। इसके बाद हम बात करते हैं अपने ऑस्ट्रेलिया से, लास्ट ऑप्शन, उद्देशिका की भाषा, उद्देशिका की भाषा। देखिएगा साथियों, यहां पे थोड़ी सी कंफ्यूजन होती है। अगर उद्देशिका की भाषा पूछे तो आंसर ऑस्ट्रेलिया आएगा, अगर उद्देशिका का विचार पूछे तो आंसर यूएसए यानी अमेरिका आएगा। तो इन दो बात का आप ध्यान रखिएगा, विचार पूछे तो अमेरिकी संविधान से, और अगर भाषा पूछे तो ऑस्ट्रेलियाई संविधान से। और क्या लिया गया है? समवर्ती सूची का प्रावधान, समवर्ती सूची का प्रावधान और संयुक्त बैठक, ये सारी चीजें हमें ऑस्ट्रेलिया से ली हैं हमने। अब चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्या क्वेश्चन था? तो समवर्ती सूची की अवधारणा ग्रहित की गई है। तो अभी मैंने आपको बताया समवर्ती सूची की अवधारणा कहां से, ऑस्ट्रेलिया से ग्रहित की गई है। I hope आप सभी को समझ में आया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी, जोड़ी में क्या एक तरफ संस्था दे रखा है और एक तरफ संविधान के अनुच्छेद सुमेलित है। तो पहला है भारत का सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद 318, ठीक है। दूसरा है भारत का निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 324, संघीय लोक सेवा आयोग अनुच्छेद 332, महाअधिवक्ता और अनुच्छेद 351। सबसे पहले आप डायरेक्ट आंसर करेंगे, फिर मैं डिस्कस कर रहा हूं। आपने आंसर कर दिया होगा, अब हम डिस्कशन करते हैं।
तो अगर हम बात करें सर्वोच्च न्यायालय, तो बच्चों सर्वोच्च न्यायालय आपको पता होगा अनुच्छेद 124 में दे रखा है, तो ये हमारा ऑप्शन गलत हो जाता है, ये सही सुमेलित नहीं है। अनुच्छेद 318 में क्या दे, दे रखा है? लोक सेवा आयोग के, लोक सेवा आयोग के कर्मचारियों, लोक सेवा आयोग के कर्मचारियों की सेवा की शर्तों के बारे में, की सेवा की शर्तें, ये अनुच्छेद 318 में दे रखा है बच्चों। तो हमारा पहला ऑप्शन गलत हो गया। भारत का निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 324, तो बच्चों यही हमारा सही आंसर है। अनुच्छेद 324 में भारत के निर्वाचन आयोग के बारे में दे रखा है। अब हम देखते हैं अपना अगला ऑप्शन, संघीय लोक सेवा आयोग। तो बच्चों ये अनुच्छेद 315 में मेंशन्ड है, अनुच्छेद 315 में। अब बात करते हैं अनुच्छेद 332 में क्या है, तो इसमें विधानसभाओं में विधानसभाओं में एससी एसटी का आरक्षण, यानी अनुसूचित जाति और जनजाति का आरक्षण दे रखा है। कहां पे? विधानसभाओं में एससी और एससी एसटी को आरक्षण यानी कि रिजर्वेशन। नेक्स्ट देखते हैं, महाधिवक्ता बोल रहा है कि अनुच्छेद 351 में, आपको पता होगा महाधिवक्ता अनुच्छेद 165 में है। तो अनुच्छेद 351 में क्या है, तो यहां पे हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश दे रखे हैं, हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश। बच्चों यहां पे सारे ऑप्शन इसलिए डिस्कस किए जाते हैं जिससे आपको एक क्वेश्चन के साथ आपकी 4 से 5 चीजें रिवीजन हो जाए। तो आप भी ऐसा किया करिए, आप जब भी कोई भी प्रैक्टिस सेट सॉल्व करें तो उसमें जो अदर ऑप्शन है आप उनको भी डिस्कस कर लें। इससे क्या होगा, आपकी 1 से 4 चीजें तैयार हो जाएंगी। यानी कि आप अगर एक क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तो वो आपका 4 क्वेश्चन के बराबर हो जाएगा। आप समझ गए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
भारत के संविधान के निर्माताओं का मत निम्नलिखित में से किसमें प्रतिबिंबित होता है? पहला ऑप्शन है उद्देशिका, दूसरा ऑप्शन है मूल अधिकार, तीसरा ऑप्शन है राज्य के नीति निदेशक तत्वों में, चौथा ऑप्शन है मूल कर्तव्य में। आप आंसर दीजिए पहले, आपने दिया, चलिए अब डिस्कस करते हैं। तो बच्चों, संविधान निर्माताओं का मत कहां पे प्रतिबिंबित होता है? तो इसका सही आंसर है उद्देशिका में। अब आज बात करें उद्देशिका की, कैसे ये आई, तो बच्चों सबसे पहले जो उद्देश्य प्रस्ताव है, उद्देश्य प्रस्ताव ये 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू द्वारा संविधान सभा में पेश किया गया। ये पारित कब हुआ? 22 जनवरी 1947 को ये पारित हो गया। और साथियों बाद में इसी को परिवर्तित कर भारत के संविधान की उद्देशिका यानी प्रियम्बल बना दिया गया। अच्छा, अब हम बात करते हैं जो उद्देशिका है वो भारत को कैसा राज्य बताती है। उद्देशिका है वो भारत के बारे में क्या बताती है? भारत एक कैसा राज्य है, यानी कि भारत के बारे में वो बताती है कैसा राज्य है। तो एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न यानी सॉवरेन, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य, लोकतंत्रात्मक गणराज्य। यानी कि भारत हमारा एक कैसा देश है? एक प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य। ये बच्चों, ये समाजवादी और पंथ निरपेक्ष शब्द ये बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था 1976 में। उस समय किसकी सरकार सरकार थी? इंदिरा गांधी की।
इंदिरा गांधी की कौन सी पार्टी थी? कांग्रेस। हम यहीं पे एक फैक्ट और देख लेते हैं। चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978, यहां पे किसकी सरकार थी? मोरारजी देसाई उस समय प्रधानमंत्री थे और जनता पार्टी की सरकार थी। बच्चों ये क्वेश्चन अभी कभी पूछा नहीं गया है कि चौवालीसवें संविधान संशोधन के समय या बयालीसवें संविधान संशोधन के समय किस पार्टी की सरकार थी या उस समय प्रधानमंत्री कौन था, बट मेरी गट फीलिंग कह रही ये क्वेश्चन कभी भी पूछा जा सकता है, तो आप ये यहां पे तैयार कर लीजिएगा। तो आई होप ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा कि हमारे संविधान निर्माताओं का मत किसमें प्रतिबिंबित होता है, तो आंसर है उद्देशिका या प्रियम्बल में। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारतीय संविधान की प्रस्तावना, प्रस्तावना यानी उद्देशिका या प्रियम्बल में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? बच्चों जब मैं लेक्चर लूंगा तो प्रियम्बल मैं आपको दिखाऊंगा पूरा, प्रियम्बल कैसा दिखता है, और वो जो प्रियम्बल यानी उद्देशिका चैप्टर है हमारा, बस उसी प्रियम्बल को देख के ही खत्म हो जाएगा। उसी प्रियम्बल में मैं आपको बताऊंगा कि उसी एक प्रियम्बल से क्वेश्चंस कैसे कैसे बनते हैं और आपको कुछ रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैंने आपको बताया था ना, हर एक चीज को हम देख के और समझेंगे तभी वो चीज ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगी। जैसे मैंने आपको बताया बैकग्राउंड हम किसी चीज का समझेंगे तो हमें वो फैक्ट ज्यादा अच्छे से याद हो जाएगा। उसी प्रकार हम ज्योग्राफी में फैक्ट्स रटेंगे नहीं, ज्योग्राफी जब हम पढ़ेंगे तो उसमें हम मैपिंग शुरू करेंगे। इस पॉलिटी के प्रैक्टिस सेट के बाद मैं आपको मैपिंग की सीरीज शुरू करवाऊंगा, मैपिंग प्रैक्टिस सेट। वैसे ही जब मैं इसमें लेक्चर लूंगा तो मैं आपको प्रियम्बल पूरा जो असल प्रियम्बल है मैं आपको वो दिखाऊंगा और उसी से बता दूंगा कि कैसे ये चैप्टर एक ही बार में बिना रटे तैयार हो सकता है समझ के। अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है, नहीं पूछा गया है? विचार की स्वतंत्रता, विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता, विश्वास की स्वतंत्रता या आर्थिक स्वतंत्रता। आपने आंसर किया, चलिए अब मैं एक्सप्लेन करता हूं। अगर हम बात करें अपने उद्देशिका में स्वतंत्रता की, यानी लिबर्टी, तो बच्चों पांच प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। देखते हैं कौन सी। विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना। यानी कि अगर हम इसी को इंग्लिश में लिखें तो liberty of thought, expression, belief, faith and worship. अब हम अपने क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। विचार की स्वतंत्रता दी गई है, मैंने अभी आपको बताया विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता अर्थात अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, विश्वास की स्वतंत्रता और आर्थिक स्वतंत्रता। तो जो नहीं दी गई है वो है आर्थिक स्वतंत्रता। आप समझ गए होंगे। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है? अगर हम बात करें बच्चों राज्य के महत्वपूर्ण तथ्य कौन कौन से हैं, तो जनसंख्या, चार महत्वपूर्ण तथ्य होते हैं, जनसंख्या, भूभाग, सरकार और संप्रभुता। अगर हम इन चारों में से भी सबसे महत्वपूर्ण बात करें तो वो है बच्चों संप्रभुता। ये सबसे महत्वपूर्ण है, यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि अगर किसी राज्य की संप्रभुता नहीं होगी तो अंतरराष्ट्रीय दृष्टि से राज्य के रूप में मान्य नहीं होता। तो इसीलिए सबसे महत्वपूर्ण तथ्य होगा, सॉरी सबसे महत्वपूर्ण तत्व होगा संप्रभुता। आप समझ गए होंगे। इन सब चीजों को नोट करते चलिएगा। आप अपने जो नोट्स हैं पढ़ने के, आप उनको साथ लेके बैठिए और जो जो चीजें आपको नहीं मिल रही है अपने नोट्स में उसको अपडेट करते चलिए। दो तीन कलर के पेन लेके बैठिए। इन क्वेश्चंस में से अगर आपको अपने नोट्स में से वो पॉइंटर्स नहीं मिल रहे हैं जो मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूं, तो आप उसको अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट करते चलिए। दो तीन कलर की पेन लेके बैठिए। इसी को कहते हैं बच्चों नोट्स अपग्रेडेशन। इससे क्या होगा, आपका नोट्स लेटेस्ट ट्रेंड के साथ अपडेट होता चलेगा और जो चीजें मिस हैं वो उसमें टॉपिक वाइज ऐड भी हो जाएंगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत में राजनैतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत, बच्चों पूछा गया राजनैतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत, जनता, संविधान, संसद या राष्ट्रपति। अभी बच्चों मैंने आपको बताया था भारत एक कैसा राज्य है, लोकतंत्रात्मक गणराज्य। हो सकता है अभी आपको इसका मीनिंग ना पता हो, जब मैं लेक्चर्स लूंगा तो आपको बताऊंगा लोकतंत्रात्मक क्या होता है। अभी मैंने आपको बताया था भारत एक लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। इसका मतलब क्या हुआ? अर्थात जो राजसत्ता है, भारत की जो राजसत्ता है यानी जो अल्टीमेट रूलर्स है वो जनता में निहित है। राजसत्ता जनता में निहित है। अब आप सोच रहे होंगे कैसे, क्योंकि बच्चों जो जनता होती है वो अपने प्रतिनिधि को निर्वाचित करती है। अपने प्रतिनिधि को क्या करती है? निर्वाचित करती है। प्रतिनिधि कैसे होते हैं? निर्वाचित, यानी कि इलेक्टेड। और ये प्रतिनिधि रूलर ना होके जनता के सेवक होते हैं। तो इसी सेंस में, इसी स्ट्रक्चर्ड फॉर्म को समझते हुए हमारा आंसर क्या हो जाएगा? जनता। इसीलिए भारत की उद्देशिका किससे शुरू होती है? हम भारत के लोग, यानी कि उद्देशिका में क्या लिखा जाता है? हम भारत के लोग। आप प्रियम्बल जब पढ़ेंगे तो उसमें ये स्टार्टिंग कहां से होती है? हम भारत के लोगों से, यानी कि सत्ता का प्रमुख स्रोत है भारत की जनता। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत शासन द्वारा राजकीय चिन्ह यानी कि स्टेट एम्बलम कब से अंगीकृत यानी एडॉप्ट किया गया था? 15 अगस्त 1948, 2 अक्टूबर 1947, 26 जनवरी 1948, 26 जनवरी 1950। तो बच्चों अगर हम बात करें हमारा स्टेट एम्बलम क्या है, तो बच्चों ये सारनाथ वाराणसी, सारनाथ वाराणसी में स्थित अशोक के सिंह स्तंभ के शीर्ष की अनुकृति है। सारनाथ वाराणसी में स्थित अशोक के सिंह स्तंभ, सिंह स्तंभ के शीर्ष की अनुकृति, यानी वो जो टाइगर जैसा दिखता है, तीन टाइगर होते हैं, शीर्ष की अनुकृति यानी जो सिंह स्तंभ है उसके जो टॉप का जो स्टैचू बना है वो।
शीर्ष की अनुसूची जो कब अडॉप्ट किया गया था? 26 जनवरी 1950 को, ध्यान रखिएगा। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन सी नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों को नियत करने के लिए सक्षम है? यानी नागरिकता संबंधी विधियां या शर्तें कौन बनाता है? चुनाव आयोग, चुनाव आयोग, राष्ट्रपति, संसद एवं राज्य की विधानसभाएं सम्मिलित रूप से, या सिर्फ संसद। तो पहले हम जानते हैं नागरिकता के बारे में। तो हम बात करें अगर नागरिकता की, कहां दी गई है नागरिकता? भाग दो में, किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद पांच से ग्यारह। अगर हम बात करें नागरिकता का अर्जन कैसे होता है, किन किन आधारों पे, यानी नागरिकता मिलती कैसे है, तो बच्चों पांच आधारों पे नागरिकता दी जाती है। पहला बाय बर्थ, जन्म के आधार पे, यानी बाय बर्थ, देशीकरण के आधार पे, यानी कि बाय नेचुरलाइजेशन, भूमि अधिग्रहण के आधार पे, भूमि अधिग्रहण के आधार पे यानी कि by acquisition of land, by acquisition of land. चौथा अगर हम बात करें तो वंश परंपरा से, यानी बाय डिसेंट। पांचवा और अंतिम आधार है पंजीकरण से, पंजीकरण द्वारा, यानी कि बाय रजिस्ट्रेशन।
अब हम आगे बात करते हैं अपने क्वेश्चन पे। तो अगर हम बच्चों इसका अनुच्छेद 11 देखें, अगर यहां पे हम अनुच्छेद 11 देखें तो अनुच्छेद 11 क्या कहता है? संसद को नागरिकता संबंधी विधि बनाने का अधिकार है। संसद को नागरिकता संबंधी विधि बनाने का अधिकार है, नागरिकता संबंधी विधि बनाने का अधिकार। तो अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्या पूछा गया था? कौन नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तें नियत के लिए सक्षम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा संसद। और कैसे? अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 11 या अनुच्छेद 11। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद अपनी पसंद के व्यक्ति के लिए, अपनी पसंद की व्यक्ति से विवाह करने के लिए किसी व्यक्ति के अधिकार को संरक्षण देता है? अब आप मेरे से कहेंगे सर ये तो कहीं नहीं दे रखा है। तो मैक्सिमम बच्चे ऐसे क्वेश्चंस में क्या करते हैं, वो छोड़ के आगे बढ़ जाते हैं। तो बच्चों ये बिल्कुल मत कीजिएगा, जो ऑप्शंस दे रखा है पहले हम उसके थ्रू अप्रोच करते हैं, देखते हैं कैसे अप्रोच बनाते हैं। अच्छा, अनुच्छेद 19 में क्या है? वाक अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, वाक अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। अनुच्छेद 21 में आप सभी को पता होगा प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। अगर हम तीसरा बात करें अनुच्छेद 25 में, तो अनुच्छेद 25 में धार्मिक स्वतंत्रता की बात की गई है। अनुच्छेद 29 में बात करें तो अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, अल्पसंख्यक वर्गों के के हितों का संरक्षण, इसके बारे में बात की गई है। अब हम अपने क्वेश्चन की तरफ अप्रोच करते हैं। इसने क्या पूछा था? अपनी पसंद के व्यक्ति से विवाह करने के किसी व्यक्ति का अधिकार। तो अब बच्चों अप्रोच करो, हम क्या विवाह इसके अंदर आएगा? क्या वाक अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंदर, क्या बोलने की स्वतंत्रता के अंदर विवाह करने की बात आ सकती है? तो नहीं, आप गलत हो जाएंगे। क्या धार्मिक स्वतंत्रता के अंदर अपनी पसंद से व्यक्ति के विवाह करने की बात आ सकती है? नहीं, गलत हो जाएंगे। अल्पसंख्यकों के अंदर आएगा क्या? अनुच्छेद 29 में जो अल्पसंख्यक के बारे में बात की गई है, नहीं, उसमें भी नहीं आएगा। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का, यानी कि अपनी पसंद से व्यक्ति से विवाह कर सकते हैं। किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद 21 के। और यह प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अंदर की बात आती है, क्योंकि भाई शरीर आपकी है, आप जिससे चाहोगे उससे शादी करोगे, सिंपल। तो ये प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अंदर आ जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नांकित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? बच्चों फिर से पूछा गया नहीं, जब भी नहीं वर्ड या गलत वर्ड वगैरह आए तो आप उसको सबसे पहले गोला कर लें। अच्छा, तो ये चार रिटों का नाम दिया गया है। बच्चों आपको पता होगा अनुच्छेद 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट और अनुच्छेद 226 के तहत हाई कोर्ट रिट जारी करती है। और सुप्रीम कोर्ट, इसमें सुप्रीम कोर्ट है, इसमें हाई कोर्ट है, और सुप्रीम कोर्ट पांच प्रकार की रिट जारी करती है, फाइव टाइप्स की रिट। कौन सी पहले देख लेते हैं। एक है बंदी प्रत्यक्षीकरण, दूसरा है परमादेश, तीसरा है प्रतिषेध, चौथा है अधिकार परीक्षा, एक पांचवें जो नहीं लिखी है यहां पे वो है उत्प्रेषण। अब देखते हैं इसमें इसका मतलब दिया है बंदी प्रत्यक्षीकरण, to have the body of, यानी कि शरीर को प्रस्तुत किया जाए, हिंदी में इसको लिखते हैं शरीर को प्रस्तुत किया जाए। बच्चों इसीलिए बहुत जरूरी होता है कि आप इंग्लिश और हिंदी दोनों थोड़ा थोड़ा जानते रहें। देखिए यहां पे यहां पे ये हिंदी लिख दिया है, यहां पे इसी का इंग्लिश वर्जन लिख दिया है। तो आप इन सब चीजों को, जैसे पार्डनिंग पावर्स में आता है, उसमें क्या कहते हैं बच्चे सिर्फ हिंदी रटे रहते हैं, तो वो इंग्लिश में दे देता है तो बच्चे फंस जाते हैं। तो इसलिए आप लोग थोड़ा हिंदी और इंग्लिश दोनों देखिए। इसमें देखिए परमादेश वी कमांड, यानी कि हम आदेश देते हैं, हम आदेश देते हैं। टू बी सर्टिफाइड यानी पूर्णतया सूचित कीजिए।
पूर्णतः सूचित कीजिए। विद व्हाट अथॉरिटी यानी कि किस अधिकार से। अब हम मिलाते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण, to have the body of, शरीर को प्रस्तुत की जाए, ये बिल्कुल सही है। बंदी प्रत्यक्षीकरण कब जारी की जाती है? जब किसी व्यक्ति को गैर कानूनी रूप से गिरफ्तार किया जाता है तब सुप्रीम कोर्ट जारी करती है। परमादेश यानी we command, हम आदेश देते हैं, ये कब जारी की जाती है? जब कोई सार्वजनिक पदाधिकारी अपने कर्तव्यों का संवैधानिक या कानूनी रूप से पालन ना कर रहा हो तब जारी की जाती है। प्रतिषेध, ओ बच्चों यही गलत हो गया, तो इसका सही आंसर है सुमेलित नहीं है पूछा था, तो हमारा सही आंसर हो जाएगा प्रतिषेध। बच्चों प्रतिषेध क्या होता है? ये अधीनस्थ न्यायालय को लेख होता है, और ये कब जारी की जाती है? जब कोई अधीनस्थ न्यायालय यानी सबॉर्डिनेट कोर्ट अपने अधिकार क्षेत्र के बाहर की सुनवाई करता है। अधीनस्थ न्यायालय को लेख कब जारी की जाती है? जब कोई अधीनस्थ न्यायालय यानी सबॉर्डिनेट कोर्ट अपने अधिकार क्षेत्र के बाहर की सुनवाई करता है। उत्प्रेषण का क्या अर्थ है? टू बी सर्टिफाइड यानी पूर्णतः सूचित कीजिए, उत्प्रेषण में आता है। अधिकार परीक्षा का अर्थ है विद व्हाट अथॉरिटी यानी किस अधिकार से। ये किसके विरुद्ध जारी की जाती है? ये ऐसे व्यक्ति के विरुद्ध जारी की जाती है जो किसी सार्वजनिक पद को गैर कानूनी रूप से धारण किया हो या उस पर उसका अधिकार ना हो। I hope आप समझ गए होंगे। बच्चों मैं फिर से कहूंगा कि प्योर हिंदी के या प्योर इंग्लिश में मत अटके रहें, थोड़ा सा इंग्लिश और हिंदी दोनों को मिला के चले। इसी बात को ध्यान में रखते हुए जो हमारे टीचर्स ने नोट्स बनाए, यानी जो नोट्स हम आपको प्रोवाइड करेंगे वो बाइलिंगुअल फॉर्म में है, यानी इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखा है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है हिंदी और इंग्लिश दोनों थोड़ा थोड़ा देख लीजिएगा। आप सभी को मैं उम्मीद करता हूं ये चीज अच्छे से समझ में आई होगी। ठीक है, फाइन, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारतीय संविधान में संशोधन करके शिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया? 1 अप्रैल 2010 को, 1 अगस्त 2010 को, 1 अक्टूबर 2010 को, 1 दिसंबर 2010 को। आंसर कीजिए आप लोग। मैं उम्मीद करता हूं आप सबने आंसर किया होगा। अगर बात करें शिक्षा के अधिकार की, तो 86वें संविधान संशोधन द्वारा अनुच्छेद 21 का अनुच्छेद 21 का को जोड़ा गया, जिसमें शिक्षा के अधिकार को रखा गया।
अनुच्छेद 21 का में शिक्षा का अधिकार रखा गया, जो कब लागू हुआ? जो 1 अप्रैल, फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2010 से लागू हुआ। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा 1 अप्रैल 2010 से। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नांकित में से कौन सा राज्य के नीति निदेशक तत्वों में निहित है? यानी कि DPSP, directive principles of state policy पूछा गया। देखते हैं, अपराध अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, ये किस आर्टिकल में आता है? तो दोष सिद्धि में संरक्षण आर्टिकल 20 में है। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण अभी मैंने आपको बताया था, आर्टिकल 21 में है। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, ये भी मैंने अभी आपको बताया था, आर्टिकल 29। पुरुषों और स्त्रियों दोनों को का समान कार्य के लिए समान वेतन हो, ये किस अनुच्छेद में है बच्चों? ये अनुच्छेद उनतालीस घा में है, यानी आर्टिकल 39 घा। अगर हम बात करें डीपीएसपी कहां पे है बच्चों, डीपीएसपी संविधान के पार्ट फोर यानी भाग चार में किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक? अनुच्छेद 36 से लेके अनुच्छेद इक्यावन तक। तो अब देखते हैं, ये अनुच्छेद 36 से इक्यावन के बीच नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है और ये है, तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? डी। अनुच्छेद 39 घा क्या प्रबंध करता है? सामान्य कार्यों के लिए समान वेतन, चाहे वो पुरुष हो चाहे वो महिला हो। आप सभी को समझ में आ गया होगा, बढ़ते रहिए बच्चों। अगर आपको इनमें से किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो या आप कोई सुझाव देना चाहें तो आप कमेंट के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं, हमारे Telegram Group में जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का नीति निदेशक तत्व नहीं है? देखिए फिर नहीं वर्ड आया, एक्सट्रीम वर्ड, इससे सावधान रहे। मद्य निषेध, मद्य निषेध अगर हम बात करें किस अनुच्छेद में मिलता है? अनुच्छेद सैंतालीस में। बच्चों ये डायरेक्ट मेंशन नहीं है। अनुच्छेद सैंतालीस क्या कहता है? अनुच्छेद सैंतालीस कहता है राज्य अपनी जनता का पोषा आहार स्तर ऊपर करने का प्रयास करेगा। तो इसी अनुच्छेद सैंतालीस के तहत पोषा स्तर, पोषा आहार स्तर को ऊपर करने के लिए राज्य क्या करता है? हानिकारक पदार्थों पर बैन लगा सकता है, यानी कि मद्य निषेध कर सकता है, ठीक है। तो ये अनुच्छेद सैंतालीस में है। गौ गौ संरक्षण ये अनुच्छेद अड़तालीस में है। वन एवं वन्य जीवों का संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण की बात करें हम तो ये अनुच्छेद अड़तालीस का में है।
चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों को निशुल्क शिक्षा। अब यहां पे सबसे बड़ी कंफ्यूजन मैक्सिमम स्टूडेंट्स वो क्या करते हैं, वो कहते हैं अनुच्छेद 45, कहते हैं अनुच्छेद 45, अनुच्छेद 45 में वो रटे रहते हैं कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निशुल्क शिक्षा का प्रावधान। तो बच्चों ये गलत है। अनुच्छेद 21 का में है कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निशुल्क शिक्षा का प्रावधान। अगर जब हम अनुच्छेद 45 की बात करते हैं तो ये 6 वर्ष के 6 वर्ष के नीचे की आयु के लिए होता है, 6 वर्ष से नीचे के आयु के बालकों के लिए, 6 वर्ष से नीचे की आयु के बालकों के लिए है ये। और जो अनुच्छेद 21 का है वो 6 से 14 वर्ष के लिए। तो ये बिल्कुल कंफ्यूज अब मत होइएगा, अगर आपको कंफ्यूजन थी तो यहाँ पे डाउट क्लियर कर लीजिए। 14 वर्ष की आयु तक के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा, तो ये कहां पे है, अनुच्छेद 21 का में। अब आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, इसलिए मैंने ऐसे क्वेश्चन फॉर्म किए हैं जो आपकी बहुत सारी कंफ्यूजन दूर होगा। जब मैं लेक्चर्स लूंगा तब आपको और समझ में आएगा कि कितनी सारी मुझे कंफ्यूजन थी जो आज दूर हुई हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में कौन सा भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन हेतु निर्वाचक गण यानी राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के बारे में पूछना चाह रहा है, यानी कि इलेक्टोरल कॉलेज के बारे में पूछना जा रहा है, तो सम्मिलित नहीं है, फिर से सम्मिलित नहीं है। लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, राज्य की विधान परिषदों के निर्वाचित सदस्य। तो पहले जानते हैं राष्ट्रपति के बारे में। तो बच्चों संविधान का जो भाग पांच है, अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक, इसी में राष्ट्रपति के बारे में मेंशन्ड है। किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक? अनुच्छेद बावन से इकसठ तक हमें राष्ट्रपति के बारे में पता चलता है। इसी राष्ट्रपति के अनुच्छेद चौवन में राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के बारे में दिया गया है। अनुच्छेद चौवन में राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की बात की गई है।
यानी कि इंग्लिश में जिसको बोलते हैं इलेक्टोरल कॉलेज। कौन कौन आता है इसमें राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में? संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, संसद के दोनों सदन, संसद के दोनों सदनों यानी कि लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभा, दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। बच्चों हम बात करेंगे अगर दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, तो पहले दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभा, पहले दिल्ली और पुडुचेरी की विधानसभाएं इसमें भाग नहीं लेती थी, परंतु सत्तरवें संविधान संशोधन, सत्तरवें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट यानी कि संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा यह प्रावधान किया गया कि दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभा भी राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल का हिस्सा होंगी। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचक हेतु निर्वाचक गण में सम्मिलित नहीं है? अभी मैंने बताया लोकसभा के निर्वाचित सदस्य होंगे, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य होंगे, राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होंगे, राज्य की विधान परिषदों के निर्वाचित सदस्य। तो बच्चों ये नहीं होंगे, चूंकि नहीं पूछा गया है तो हमारा सही आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार नहीं प्राप्त है, नहीं प्राप्त है कि वह क्षमादान करे, बिल्कुल क्षमादान कर सकता है। किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 72। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए, आपातकाल की घोषणा करे, बिल्कुल कर सकता है। किस आर्टिकल के तहत में है? आर्टिकल आपातकाल एक तीन सौ छप्पन में है, एक तीन सौ बावन में है और एक आपातकाल वित्तीय आपातकाल 360 में। अध्यादेश जारी करे, राष्ट्रपति अध्यादेश भी जारी करता है। किस आर्टिकल के तहत?
आर्टिकल 123 के तहत सर्वोच्च न्यायालय को न्या, के न्यायाधीश को हटाने का अधिकार राष्ट्रपति के पास नहीं है। तो कौन हटाता है, आइए देखते हैं। अनुच्छेद 124(4 अगर हम देखें, अनुच्छेद 124(4 आर्टिकल 124 का क्लॉज 4, तो इसमें सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया दी गई है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की प्रक्रिया को हटाने की प्रक्रिया के बारे में दिया गया है। किस आधार पे हटाया जाता है, आधार हम बात कर लें, असमर्थता या साबित कदाचार, सिर्फ यही दो बेस हैं बच्चों जिसके आधार पे हटाया जा सकता है, असमर्थता या साबित कदाचार। असमर्थता। और कौन हटा सकता है? संसद के प्रत्येक सदन द्वारा दो तिहाई बहुमत से, संसद के प्रत्येक सदन, प्रत्येक सदन यानी कि लोकसभा प्लस राज्यसभा, सिर्फ एक से नहीं, संसद के प्रत्येक सदन के दो तिहाई बहुमत द्वारा। वो आप समझ गए होंगे सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को कैसे हटाया जाता है। मैं उम्मीद कर रहा हूं अगर आपको ये नहीं भी समझ आया होगा या आपको नहीं लिखा होगा तो आपने इसको नोट किया होगा। अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप कमेंट्स के माध्यम से हमसे पूछिएगा, मैं आपको दोबारा बताऊंगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से किस एक की अध्यक्षता ऐसे के द्वारा होती है जो उसका सदस्य नहीं होता है? एक्सट्रीम वर्ड नहीं होता है। सारे क्वेश्चन आज नहीं वाले ही रखे हैं, एक्सट्रीम वर्ड्स वाले, जो कि आप इन सब बातों का ध्यान रखें। नहीं वर्ड आ जाता है या गलत वर्ड आ जाता है तो हम क्या करते हैं, जल्दी जल्दी क्वेश्चन पढ़ने के चक्कर में वो वर्ड मिस हो जाता है। इसलिए आराम से क्वेश्चन पढ़िए और एक्सट्रीम वर्ड को हमेशा गोला कर लीजिए। नहीं है या गलत है ये आ जाता है तो मिस हो जाता है। पहला लोकसभा, विधानसभा, राज्यसभा, मंत्रिपरिषद। आपको पता होगा लोकसभा अध्यक्ष कौन होता है, उन्हीं के जो सारे मेंबर्स होते हैं जो लोकसभा में, उन्हीं सब में से एक चुना जाता है जो लोकसभा अध्यक्ष बनता है। वैसे विधानसभा में उन्हीं सारे सदस्यों में से एक जो सदस्य चुना जाता है वो विधानसभा अध्यक्ष बनता है। अब बात रही बच्चों राज्यसभा की, तो राज्यसभा में अध्यक्ष नहीं सभापति वर्ड यूज करते हैं।
और जो राज्यसभा का सभापति होता है कौन होता है वो? भारत का उपराष्ट्रपति, भारत का उपराष्ट्रपति। और वर्तमान में हम बात करें तो कौन है? जगदीप धनखड़ सर, जगदीप धनखड़ साहब। तो हमारा सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? सी, राज्यसभा। आप सभी को समझ में आ रहा है, ठीक है ना? समझ में आ रहा है? कमेंट्स में बताइएगा, अगर कोई चीज ना समझ में आए तो आप इससे पूछिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द या शब्दावली भारत के संविधान में उल्लिखित नहीं है? वार्षिक वित्तीय विवरण, इसको इंग्लिश में बच्चों कहते हैं annual financial statement, annual financial statement. विनियोग विधेयक यानी कि एप्रोप्रिएशन बिल, एप्रोप्रिएशन बिल, बजट, इसको ऐसे ही लिखते हैं बजट। भारत की संचित निधि यानी कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। अगर हम किस अनुच्छेद में बात करें तो वार्षिक वित्तीय विवरण अनुच्छेद 112 का हिस्सा है। विनियोग विधेयक यानी एप्रोप्रिएशन बिल आर्टिकल 114 का हिस्सा है। भारत की संचित निधि तो आर्टिकल 266 का क्लॉज वन का हिस्सा है। तो अगर हम बात करें बजट शब्द, तो बजट शब्द भारतीय संविधान में कहीं स्थित नहीं है। हम सब आम बोलचाल की भाषा में बजट वर्ड यूज कर लेते हैं, बट वो असल क्या होता है? वार्षिक वित्तीय विवरण यानी कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भारत सरकार में सबसे ऊंचे पद का सिविलियन अधिकारी कौन होता है, यानी कि highest civilian officer of the India. बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। गृह सचिव यानी कि होम सेक्रेटरी, रक्षा सचिव यानी डिफेंस सेक्रेटरी, मंत्रिमंडल सचिव यानी कि कैबिनेट सेक्रेटरी, दिल्ली का उपराज्यपाल। तो बच्चों इसमें सही आंसर क्या होगा बताइए, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। मंत्रिमंडल सचिव, हाईएस्ट सिविलियन अफसर यानी कि कैबिनेट सेक्रेटरी, यानी कि प्रेजेंट का कैबिनेट सेक्रेटरी कौन है? राजीव गाबा।
और अगर हम पुलिस में, ये बच्चों कौन होता है कैबिनेट सचिव? आईएएस। और कैबिनेट सेक्रेटरी बनने के लिए मिनिमम सर्विस 28 इयर्स की चाहिए होती है, इसीलिए जो पीसीएस होते हैं वो कैबिनेट सेक्रेटरी नहीं बन पाते हैं। 28 इयर्स एज एन आईएएस आपको होना चाहिए, तभी आप कैबिनेट सेक्रेटरी बन पाएंगे। और कैबिनेट सेक्रेटरी बच्चों इतना बड़ा पोस्ट होता है, आप सोच भी नहीं सकते। कैबिनेट सेक्रेटरी प्रधानमंत्री के साथ हमेशा चलता है, तो कितना बड़ा पद होता है कैबिनेट सेक्रेटरी। प्रधानमंत्री के साथ आप दिन भर प्रधानमंत्री के साथ उठते बैठते हैं 28 साल, और पूरे देश का हर एक सचिव आपसे रिपोर्ट करता है, आप देश के सबसे बड़े अफसर हैं। और अगर हम पुलिस में बात करें तो पुलिस में सबसे बड़ा पोस्ट होता है डीजीपी का, ये एक आईपीएस होता है। पुलिस में डीजीपी होता है, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, ये आईपीएस होता है। इससे भी ऊपर एक होता है DIB, director of intelligence bureau, ये भी एक आईपीएस होता है। इसकी गाड़ी में 3 स्टार लगे रहते हैं, आपने ये देखा होगा। ये एक राज्य का प्रमुख होता है, डायरेक्टर ऑफ इंटेलिजेंस ब्यूरो, इसकी गाड़ी में 4 स्टार लगे होते हैं। इनको आपने बहुत कम देखा होगा, कहा कि पूरे भारत में सिर्फ एक डीआईबी होता है। उसी तरह आपको भी मेहनत करना है और इन बड़े बड़े पदों पे काम करना है। क्यों? क्योंकि अभी आपको मान लीजिए कुछ समस्या है या आपका माइंड मेकअप उस लेवल का नहीं हो पा रहा है कि आप सिविल सर्विसेज एग्जाम्स की तैयारी करें। क्यों? अब बच्चों मान लीजिए आपने मेहनत की, आप फॉर्च्यूनर ले आए, फॉर्च्यूनर, अब इसके नाम में ही देखिए फॉर्च्यून का मतलब ही क्या है, सौभाग्य। बच्चों अब आपने मेहनत की, आपने अपना भाग्य बदल लिया, आप फॉर्च्यूनर ले आए, तब सिर्फ भाग्य थोड़ी ना बदलना है, फॉर्च्यूनर आ गई तो बच्चों अपनी रेंज भी तो बढ़ाओगे, तो रेंज रोवर भी तो लाओगे। आपने बहुत मेहनत की, आप सब इंस्पेक्टर बन गए, बहुत ही अच्छी बात है, बट यहीं पे जर्नी खत्म थोड़ी नहीं होनी है। काम तो बड़े बड़े पदों पे करना है ना, जो देश का हो या राज्य का सबसे बड़ा पद हो। यानी कि आपका सौभाग्य बदलने से लेके हमारे राइजअप के स्टूडेंट्स का, अगर उन्होंने अपना सौभाग्य बदलकर हमें दिखाया तो उनकी रेंज बढ़ाने तक, यानी कि एसआई से एसपी बनने तक का सफर, यानी कि आपका एक सब इंस्पेक्टर बनने से लेके पुलिस अधीक्षक बनने तक का सफर हम फ्री ऑफ कॉस्ट करवाएंगे IQRA IAS की तरफ से।
मैं आप सभी को प्रॉमिस करता हूं, जो भी बच्चा RiseUP Academy का स्टूडेंट होगा, अगर उसने अपनी मेहनत से अपना भाग्य बदला, अगर उसका सिलेक्शन हुआ और अगर वो आगे सिविल सर्विसेज की तैयारी करना चाहेगा तो हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी करवाएंगे, यानी कि आपका भाग्य बदलने से लेके आपकी रेंज बढ़ाने तक हम आपके साथ रहेंगे और ये जर्नी फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी। सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन IQRA IAS की तरफ से free of cost, only for Rise Up student. समझ में आ गया होगा। तो मेहनत करते रहिए, आपको भी डीजीपी बनना है, कैबिनेट सेक्रेटरी बनना है, भारत के बड़े बड़े पदों तक काम करना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तर प्रदेश के बाद लोकसभा में लोकसभा में सर्वाधिक स्थानों का आवंटन किया गया है। अगर हम सबसे पहले देख लें उत्तर प्रदेश की बात की गई है तो उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा सीटें हैं पूरे भारत में, कितनी? 80 सीटें। अब ऑप्शन देखते हैं, आंध्र प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल। आंध्र प्रदेश में अगर हम बात करें तो 25 सीट है, बिहार में 40 है, महाराष्ट्र में 48 है, पश्चिम बंगाल में 42 है। तो अब पूछा गया है उत्तर प्रदेश के बाद, तो बच्चों क्या दिख रहा है आपको? महाराष्ट्र सबसे ज्यादा सीटों का अगर हम ग्राफ एक बनाएं, चार्ट बनाएं तो उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के बाद महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद वेस्ट बंगाल। उत्तर प्रदेश में कितनी? 80, महाराष्ट्र में 48, वेस्ट बंगाल में 42। नोट कर लीजिएगा ये सारी चीजें, अभी रिसेंट में इलेक्शंस भी हुए हैं तो कहीं का भी पूछ सकता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन से प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष, ये बच्चों ने बहुत मिस कर दिया होगा। उन्होंने क्या करते हैं, वो प्रथम रट लेते हैं, प्रथम महिला रट लेते हैं और प्रेजेंट रट लेते हैं, यानी वर्तमान रट लेते हैं, और ये एक नया क्वेश्चन आ जाता है तो वो भूल जाते हैं। ऑप्शन देखते हैं, जीवी मावलंकर, जीएम बालयोगी, मनोहर जोशी, पीए सांगमा। अगर हम जीवी मावलंकर की बात करेंगे तो ये प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे, जो लोकसभा उन्नीस सौ बावन में गठित हुई थी, ये प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे। अगर हम प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष की बात कर लें तो हमारा आंसर हो जाएगा मीरा कुमार। और कौन से नंबर की लोकसभा थी वो? पंद्रहवीं लोकसभा थी। और हम वर्तमान की बात कर लें तो कौन है? ओम बिरला जी।
ओम बिरला जी। कौन सी लोकसभा चल रही प्रेजेंट में? सत्रहवीं। अब पूछा गया था प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष, तो हमारा राइट आंसर है पीए सांगमा। ये भी बच्चों आप अपने स्टैटिक में भी ऐड कर लीजिएगा, प्लस अपने नोट्स में भी ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन कभी भी आ सकता है। प्रथम बहुत बार पूछ लिया गया है, महिला पूछ लिया गया है, वर्तमान भी पूछ लिया गया है, प्रथम जनजाति लोकसभा अध्यक्ष कभी भी पूछा जा सकता है। तो ऐसे अपकमिंग क्वेश्चंस के लिए भी आपने रेडी रहना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। राज्यसभा किसके द्वारा भंग की जा सकती है? तो सबसे पहले पूछा गया राज्यसभा। अगर मैं आपसे कहूं कि राज्यसभा किस अनुच्छेद में है और लोकसभा किस अनुच्छेद में है, तो बच्चों यहां पे आप सभी को बहुत कंफ्यूजन होती है, एक ट्रिक याद कर लीजिए। सरल सा र ला, अनुच्छेद 79, अनुच्छेद 80, अनुच्छेद 81। 79 में क्या संसद के बारे में बताया गया है, 80 में राज्यसभा के बारे में, 81 में लोकसभा के बारे में। ये ट्रिक याद कर लीजिए, इससे आप चीजों को नहीं भूलेंगे। सा रा ला यानी अनुच्छेद 79 में संसद, 80 में राज्यसभा और 81 में 81 में लोकसभा। तो कि, राज्यसभा किसके द्वारा भंग की जा सकती है? तो बच्चों आपको पता होगा कि राज्यसभा एक स्थायी सदन है, एक स्थायी सदन है जो भंग नहीं की जा सकती और इसके एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं, प्रति दो ईयर बाद सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो अभी मैंने आप बताया राज्यसभा भंग नहीं की जा सकती, तो ऑप्शन राष्ट्रपति के द्वारा नहीं, प्रधानमंत्री द्वारा नहीं, मंत्रिपरिषद द्वारा नहीं, उपर्युक्त में से किसी के द्वारा नहीं। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा उपर्युक्त में से किसी के भी द्वारा नहीं। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यदि सरकार राज्यसभा में पराजित हो जाए तो क्या होता है? ऑप्शन ए, प्रधानमंत्री अपना त्याग पत्र दे देता है, संसद भंग हो जाती है, राष्ट्रपति शासन लागू हो जाता है, उपर्युक्त में से कुछ नहीं होता। तो बच्चों अनुच्छेद 75(3 अगर हम देखें, अनुच्छेद 75(3 क्या कहता है? क्या कहता है? सरकार सामूहिक रूप से या मंत्री परिषद, यहां पे वर्ड यूज करते हैं, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, लोकसभा उत्तरदायी होती है। तो बच्चों जब लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है तो सरकार और राज्यसभा का आपस में कोई खास लेना देना है नहीं। तो अगर राज्यसभा में पराजित हो जाए तो क्या होगा? उपर्युक्त में से कुछ नहीं होगा। आज के लिए बच्चों इतने ही क्वेश्चंस हैं, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा, इनको रिवीजन कीजिएगा। कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट में जरूर पूछिएगा, टेलीग्राम में जुड़ जाइएगा। देखते हैं आज का सुविचार क्या है। धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए। कबीरदास जी क्या कह रहे हैं? धीरे धीरे रे मना, हे मन धीरे धीरे, धीरे सब कुछ होए, धीरे धीरे ही सब कुछ होगा। माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए। अगर एक माली कोई एक पेड़ लगा दे और उसमें सौ घड़ा पानी डाल दे तो वो कल ही नहीं उगाएगा, उसको उगने में समय लगेगा, यानी कि जब उसका सीजन आएगा तभी उसका फल होगा। तो अगर हम बहुत जल्दी कर देंगे तो भी कोई फायदा नहीं होगा। अब मैं एक कहानी आपको सुनाता हूं। बच्चों, कर्ण जाते हैं गुरु परशुराम के पास शिक्षा लेने के लिए। कहते हैं, हे गुरुवर मुझे शिक्षा दे दीजिए धनुर्विद्या की। तो भाई परशुराम ने शिक्षा देनी छोड़ दी थी, तो वो मना कर देते हैं, नहीं पुत्र मैंने शिक्षा देनी छोड़ दी, अब मैं शिक्षा नहीं दूंगा। तो वो बहुत रिक्वेस्ट करते हैं। जब बहुत रिक्वेस्ट करते हैं तो गुरु परशुराम कहते हैं, ठीक है मैं तुमको शिक्षा दूंगा, पर तुम्हें उसके लिए परीक्षा देनी होगी। तो उसी प्रकार जब आप किसी चीज को दिलो जान से चाह लेंगे तो ये प्रकृति आपकी परीक्षा लेगी। क्या जिस चीज को आप चाह रहे हैं क्या वो आपके लायक है, आप उसके लिए पूरे डेडिकेटेड हैं? और अगर आप उस परीक्षा में पास हो गए, जिस तरह कर्ण अब परशुराम जी की परीक्षा में पास हुए थे और कर्ण विश्व के सर्वश्रेष्ठ धनुर्धरों में से एक थे। कभी बच्चों मुझे टाइम मिलेगा तो मैं कर्ण के ऊपर एक स्टोरी आपको जरूर बताऊंगा, मैं वादा करता हूं, ये मेरा वादा है, कभी ना कभी जरूर बनाऊंगा। तो उसी तरह जिस तरह कर्ण की परीक्षा हुई और कर्ण जो है विश्व के सर्वश्रेष्ठ धनुर्धरों में से एक बने, उसी तरह जब आप कोई चीज दिल, दिल से चाहोगे तो ये प्रकृति आपकी परीक्षा लेगी और आपको उस परीक्षा में सफल होना पड़ेगा। तरह तरह की कठिनाइयां आएंगी और वो कैसे सफल हो गया? धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए। आराम से रहिए, तैयारी करते रहिए बच्चों, सही समय आने पे सिलेक्शन जरूर होगा। अगर पहले नहीं हुआ या इस बार भी नहीं हुआ तो हमेशा बेटर अपॉर्चुनिटी, उससे बड़ी अपॉर्चुनिटी आपकी वेट करती रहती है। बच्चों, एजुकेशन का अल्टीमेट गोल सिर्फ नौकरी नहीं है। जब तक एजुकेशन का अल्टीमेट गोल नौकरी रहेगा तब तक इस सोसाइटी में सिर्फ नौकर ही होंगे, सर्वेंट्स ही होंगे, लीडर्स कभी पैदा नहीं होंगे। तो एजुकेशन जरूरी है, बट एजुकेशन का अल्टीमेट गोल सिर्फ नौकरी नहीं है, ये हमेशा ध्यान में रखिएगा। जुड़े रहिए, यशस्वी सिंह का वंदन, युद्ध की तैयारी करते रहें। 2024 पे आपका होना चाहिए। द्वंद कहां तक पाला जाए, युद्ध कहां तक टाला जाए, दोनों ओर लिखी हो तुम्हारी जीत, सिक्का वहीं उछाला जाए। नमस्कार, जुड़े रहिए।